Hello everyone, I hope आप सभी ठीक होंगे। आज हम सभी B.Ed 2nd year की जो 5B Health and Education book है उसका स्वास्थ्य यानी हेल्थ टॉपिक करने जा रहे हैं। स्वस्थ व्यक्ति की प्रकृति स्थिति है। स्वस्थ व्यक्ति शारीरिक व मानसिक रूप से प्रसन्न रहता है। किसी भी राष्ट्र की प्रगति का स्तर उस राष्ट्र के नागरिकों के स्वास्थ्य पर निर्भर करता है। वही राष्ट्र महानता के स्वरूप को प्राप्त कर सकता है, वह उन्नति के सर्वोच्च स्तर पर पहुंच सकता है। इसका मतलब ये है कि जिस भी राष्ट्र के लोग स्वस्थ होंगे मानसिक और शारीरिक रूप से, वे सभी जो राष्ट्र हैं वो अच्छे से फलेंगे फूलेंगे, बहुत अच्छा विकास होगा उनका। तो स्वस्थ व्यक्ति पर ही निर्भर होता है राष्ट्र भी, तो ये कहा गया है। जिस राष्ट्र के नागरिक स्वस्थ हैं, प्राचीन समय में हेल्थ शब्द का प्रयोग यानी स्वास्थ्य शब्द का जो प्रयोग है बड़े ही उदार भाव से शरीर की ठीक ठाक स्थिति एवं समग्रता के संदर्भ में किया जाता था। यह शब्द प्रसन्नचित्त का प्रयास था। इसका मतलब यह है जो प्राचीन समय है उसके अंदर जो स्वास्थ्य है उसका प्रयोग किया जाता था किसी भी व्यक्ति के स्वास्थ्य स्थिर और उसका जो पूरा शारीरिक स्ट्रक्चर है उन सभी को देखते हुए, और ये एक प्रसन्नता का एक प्रयास किया जाता था इसके द्वारा। इसका अर्थ है निरोग एवं प्रसन्नचित्त, मतलब उसका जो मन है वो भी खुश है, से लिया जाता रहा है। आज के समय में भी यह धारणा है कि स्वास्थ्य का अर्थ बीमारी का अभाव है, मतलब स्वस्थ व्यक्ति वही है जो बीमार नहीं है, तथा लोग हष्ट-पुष्ट शरीर को स्वस्थ मानते हैं। मतलब जो व्यक्ति एकदम तंदुरुस्त होगा, हष्ट-पुष्ट होगा, उसको ही स्वस्थ माना जाएगा। मतलब कि जो पतला होगा, उसकी हड्डी जैसा होगा, बेशक उसको बीमारी ना हो तो लेकिन उसको स्वस्थ नहीं माना जाएगा। कहेंगे कि इसको कोई ना कोई तो बीमारी है तभी ये ऐसा पतला हड्डी जैसा या जो भी है ऐसा है, कमजोर है। लेकिन जो हष्ट-पुष्ट होगा, मतलब हेल्दी होगा, थोड़ा ठीक ठाक होगा, गठीला शरीर होगा, उसे स्वस्थ माना जाएगा। कुछ लोग सुंदर शरीर को स्वस्थ कहते हैं, मतलब कुछ लोग कहते हैं कि जो सुंदर हैं वो स्वस्थ हैं। एक डॉक्टर स्वस्थ की परिभाषा इस प्रकार देगा कि यह शरीर के सभी अंग एवं विभिन्न संस्थानों के सामान्य रूप से कार्य करने की स्थिति। मतलब डॉक्टर क्या कहता है कि जो शरीर है उसके सभी अंग स्वस्थ होने चाहिए और जो उसका आ, काम है उन शरीर के अंगों का वो सही ढंग से कर रहे हो तो वह जो व्यक्ति है वह स्वस्थ है। इसी प्रकार जे एस विलियम्स के अनुसार, मतलब अगर हम परिभाषा देखें तो वो क्या कहते हैं स्वास्थ्य को, स्वास्थ्य शरीर का वह गुण है जो व्यक्ति को अधिकतम जीने व उत्तम सेवा करने योग्य बनाता है। मतलब जो व्यक्ति ज्यादा समय तक जी रहा है, जी पा रहा है, उसे हम स्वस्थ व्यक्ति कहेंगे। नेक्स्ट है आपका बेकन के अनुसार अगर हम स्वास्थ्य को देखें तो स्वस्थ शरीर आत्मा का अतिथि भवन और दुर्लभ तथा <clears throat> सॉरी रुग्ण शरीर आत्मा का कारागृह है। मतलब ये कह रहा है अगर व्यक्ति स्वस्थ है, ठीक है, तो उसकी क्या होगी, जो आत्मा है उसके लिए वो अतिथि भाव हो जाएगा, मतलब उसके लिए अच्छी चीज हो जाएगी वो। अगर जो व्यक्ति है वो कमजोर है, दुर्बल है या रोगी है तो उसका जो, उसकी जो आत्मा है उसके लिए वो शरीर क्या हो जाएगा, एक कारागार यानी जेल के रूप में हो जाएगा। स्वास्थ्य के विभिन्न पहलू हैं जिनके अंदर शारीरिक स्वास्थ्य सबसे पहला है आपका। तो शारीरिक स्वास्थ्य क्या होता है? शारीरिक स्वास्थ्य कई कारकों द्वारा प्रभावित होता है, जैसे जैविक, सामाजिक, सांस्कृतिक कारक, वातावरणीय कारक, जिनमें अच्छी शारीरिक आकृति, कद के अनुसार उचित भार, चमकदार आंखें, साफ व सुंदर त्वचा व बाल आदि सभी कारक अच्छे व्यक्तित्व के भाग हैं। मतलब जो व्यक्ति स्वस्थ है तो स्वस्थ व्यक्ति में क्या देखा जाता है, एक तो उसके जैविक कारक देखे जाते हैं, समाज जो स्वास्थ्य, जो व्यक्ति का स्वास्थ्य है उसको प्रभावित करते हैं उनके जैविक कारक, यानी माता पिता से जो हमें गुण मिले हैं, हमारे जो गुणसूत्र हैं उन पे डिपेंड करता है। दूसरा हमारा समाज कैसा है, हमारी संस्कृति कैसी है, हमारा जो जहां हम रहते हैं वहां का वातावरण कैसा है, शुद्ध है अशुद्ध है, इससे भी स्वास्थ्य पे काफी प्रभाव पड़ता है। जो स्वस्थ व्यक्ति है उसको किस तरीके से देखा जाता है, तो उसके शरीर की आकृति से देखा जाता है, उसका जो कद है वो कितना लंबा है, कितना छोटा है, छोटा है तो उसके हिसाब से उसका वजन कितना है, लंबा है तो उसके हिसाब से उसका वजन कितना है, इस पे भी हमारा जो स्वास्थ्य है वो निर्भर करता है। दूसरी हमारी जो आंखें हैं वो पीली तो नहीं है, वो चमकदार हैं तो हम स्वस्थ हैं, अगर वो पीली हैं तो कोई ना कोई बीमारी हमें मिलेगी। उसके बाद हमारी जो स्किन है वो साफ है, सुंदर, सुंदर का मतलब ये नहीं है कि गोरी होनी चाहिए, ठीक है, सुंदर मतलब एकदम साफ और क्लीन होनी चाहिए, ऐसा नहीं है उस पर फोड़ा फोड़ा फुंसी या कुछ हो रखा है तो उसे स्वस्थ नहीं कहा जाएगा। सुंदर का मतलब यहाँ है कि साफ हो, एकदम क्लीन हो आपकी स्किन। दूसरा आपके जो बाल हैं वो भी हेल्दी होने चाहिए, तो उस व्यक्ति को भी स्वस्थ व्यक्ति के रूप में माना जाता है। शारीरिक स्वास्थ्य जीवन का आधार है। शरीर के सभी संस्थानों का सुचारू रूप से कार्य करना, ठीक है, ये भी एक स्वस्थ व्यक्ति के लक्षण होते हैं। नेक्स्ट आपका मानसिक स्वास्थ्य। सिर्फ हमारे शरीर का ही स्वस्थ होना ही स्व-, स्वस्थ व्यक्ति नहीं कहलाता, हेल्थ नहीं कहलाएगा। आपका जो मन है, आपकी जो थिंकिंग है वो भी क्या होनी चाहिए, स्वस्थ होनी चाहिए। तो उसके बारे में देखते हैं। शारीरिक स्वास्थ्य मानसिक स्वास्थ्य के बिना संपूर्ण नहीं होता। जब तक आप अंदर से स्वस्थ नहीं होंगे तब तक आपका जो बाहर की बॉडी है, बॉडी स्ट्रक्चर है, वो भी स्वस्थ नहीं होगा। मानसिक स्वास्थ्य का अर्थ है तनाव तथा दबाव से मुक्त होना। यदि व्यक्ति का मानसिक स्वास्थ्य अच्छा होता है तो उसके शरीर व मानसिक स्वास्थ्य के मध्य यह संबंध अच्छा होगा और ये दोनों एक दूसरे को प्रभावित करेंगे। अगर जो मनुष्य है वो तनाव मुक्त होगा, कोई उसके ऊपर दबाव नहीं होगा, तो उसका जो मन है वो शांत रहेगा, अच्छी अच्छी चीजें सोचेगा और अपने आप को विकसित करेगा। अगर किसी का शारीरिक स्वास्थ्य खराब है तो वो बिल्कुल उसका मानसिक स्वास्थ्य भी खराब होगा, और मानसिक स्वास्थ्य खराब है तो शारीरिक स्वास्थ्य भी खराब होगा। तो ये दोनों एक दूसरे पर निर्भर करते हैं और एक दूसरे को भी चलाते हैं। मतलब एक चीज ठीक है तो दूसरी चीज थोड़ी देर में, मतलब थोड़े टाइम में ठीक हो जाएगी, लेकिन ये एक दूसरे पर अपना सकारात्मक और नकारात्मक प्रभाव डालते हैं। तो मानसिक स्वास्थ्य के अंदर ये बताया गया है।
नेक्स्ट है सामाजिक स्वास्थ्य। सामाजिक स्वास्थ्य व्यक्ति की सामाजिक सुरक्षा पर निर्भर करता है। जो सामाजिक स्वास्थ्य होता है वो उसके समाज का जो चारों तरफ का जो माहौल है उसके ऊपर निर्भर करता है कि वो कैसा है और क्या प्रभाव डाल रहा है उसके ऊपर। यदि वह स्वयं को सुरक्षित महसूस नहीं करता तो उसके शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य के मध्य यह संबंध अच्छा होगा, तो ये दोनों एक दूसरे को प्रभावित करेंगे। अगर कोई व्यक्ति अपने आप को अपने समाज के अंदर सुरक्षित महसूस नहीं करेगा तो जो उसका स्वास्थ्य है शारीरिक और मानसिक, उन दोनों पर प्रभाव पड़ेगा उसका और वो दोनों बिगड़ सकते हैं। नेक्स्ट है भावनात्मक स्वास्थ्य। भावनात्मक रूप से स्वस्थ व्यक्ति वह होता है जो अपने संवेगों या भावनाओं जैसे क्रोध, डर, ईर्ष्या, दोष, सुख, दुख आदि पर अपना उचित नियंत्रण रख सके। हर विषय परिस्थिति में भी भावनाओं पर नियंत्रण रखना भावनात्मक स्वास्थ्य का प्रतीक होता है। मतलब कि जब हम अपनी जो क्रोध है, डर है, ईर्ष्या है या फिर दुख सुख जो भावनाएं हैं वो अगर हमारे ऊपर आती हैं और उन पर अगर हम नियंत्रण रखते हैं, मान लीजिए आप कहीं किसी इंसान के सामने हैं जो कि आपसे उच्च पद पे है और आपको वहां पर क्रोध आ रहा है, तो अगर आप उस क्रोध को व्यक्त कर देते हैं तो वो आपके लिए हानिकारक हो सकता है। तो इसी प्रकार से आप अपने जो डर है या फिर क्रोध है या जो भावनाएं हैं आपके अंदर, जो भावनाएं आ रही हैं, उनको बाहर उजागर किए बिना उनको कंट्रोल करना सीख जाएं तो ये आपकी भावनात्मक स्वास्थ्य के अंदर आती हैं। नेक्स्ट है आपका आध्यात्मिक स्वास्थ्य। आध्यात्मिक स्वास्थ्य क्या होता है? आध्यात्मिक स्वास्थ्य का अर्थ है व्यक्ति का अपने मन पर नियंत्रण होना, मन की प्रवृत्ति पर नियंत्रण व नैतिक मूल्यों की मान्यता ही आध्यात्मिक स्वास्थ्य है। मन की वृत्तियों का निरोध ही आध्यात्मिक स्वास्थ्य है। मान लीजिए कि आप अपने आप को ही लीजिए, आपका मन कर रहा है बहुत ज़्यादा चटपटा खाने को या फिर आपका मन कर रहा है कुछ मतलब ऐसी चीज़ खाने को या कुछ भी बोल सकते हैं, आपको कहीं जाने का मन कर रहा है, ठीक है, लेकिन आपको किसी ने मना कर दिया, आपके पेरेंट्स ने मना कर दिया, ठीक, और आप अपने मन को कंट्रोल नहीं कर पा रहे, तो ये आपका आध्यात्मिक स्वास्थ्य नहीं है, ठीक है। आध्यात्मिक स्वास्थ्य कब होगा? जब आप उस चीज के पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों पहलुओं को देखेंगे, आपको क्यों मना किया जा रहा है उस चीज के लिए, ये भी आप समझेंगे, तो आप आध्यात्मिक स्वास्थ्य हैं, स्वस्थ हैं, अन्यथा आप आध्यात्मिक स्वस्थ नहीं हैं। नेक्स्ट है स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले कारक। स्वास्थ्य को कुछ कारकों द्वारा प्रभावित किया जा सकता है, जैसे कि आपका जैविक कारक। जैविक यानी कि जो आपके माता पिता से आपको जो मिले हैं वो, तो ये तीन कारक हैं। एक तो जैविक कारक यानी बायोलॉजिकल फैक्टर्स, सेकंड है आपका वातावरण से संबंधित कारण यानी कारक जो कि आपके एनवायरमेंटल फैक्टर्स हो गए। नेक्स्ट आपका व्यक्तिगत कारक यानी पर्सनल फैक्टर्स। तो सबसे पहले हम जैविक कारक पढ़ेंगे। जैविक कारक जैसे कि आपको दिखा दिख रहा है यहाँ, जैविक कारकों को परिवर्तन नहीं किया जा सकता। जो जैविक कारक है वो बदले नहीं जा सकते क्योंकि वो हमारे पैतृक होते हैं, माता पिता से मिलते हैं, क्योंकि ये वंशानुक्रम पर आधारित होते हैं और ये हमारे शरीर को प्रभावित करते हैं। हमारे शरीर व स्वास्थ्य की रचना कुछ अंश में वंशानुक्रम वह कुछ अंश में वातावरण वातावरणीय है। मतलब कुछ तो परसेंट हमारे जो ग्रोथ है या फिर हमारा स्वास्थ्य है, जो शरीर है, उस पर कुछ प्रभाव तो हमारा वंश का पड़ता है और कुछ हमारा वातावरण का पड़ता है। वंशानुक्रम व्यक्ति के विकास में अहम भूमिका निभाता है। जो गुण हम अपने जीवन सॉरी जो गुण हम अपने जन्म के साथ प्राप्त करते हैं, उसे ही वंशानुक्रम कहते हैं। आने वाली संतान के रंग, रूप, बुद्धि, बाल, आंखों का रंग, शरीर का ढांचा, ये जीन पर ही निर्भर करते हैं। यदि जीन स्वस्थ हैं तो आने वाले संतान भी स्वस्थ होगी। जैसे आप सभी ने जेनेटिक पढ़ी होगी, जिसके अंदर जो आईज का रंग होता है वो हमारे जेनेटिक्स पर निर्भर करता है, हमारे माता पिता के आंख के कलर पर निर्भर करता है, बालों का कलर भी हमारे माता पिता के जो कलर है उस पर निर्भर करता है, और हाइट भी हमारी मोस्टली देखी जाए तो माता पिता के ही जीन्स पे निर्भर करती है। जैसे आपने अगर देखा होगा कि जो ज़्यादा छोटी हाइट के होते हैं जिनके माता पिता, तो ज़्यादातर उनके बच्चे छोटी ही हाइट के मिलेंगे। कुछ एक केस होते हैं जिसमें उनकी हाइट बढ़ जाती है। तो जीन्स का बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है हमारे जीवन के ऊपर। नेक्स्ट है आपका वातावरण से संबंधित कारक। तो वातावरण से संबंधित कारक क्या है? वातावरणीय कारक का अर्थ है कि जन्म के पश्चात हमें क्या प्राप्त होता है। मतलब एक तो हमने जन्म ले लिया, जन्म लिया तो हमारे माता पिता से हमें गुण मिले, गुणसूत्र जो भी हैं, जो हमारा अंदर की बॉडी स्ट्रक्चर है वो हमारे माता पिता से मिल गया। उसके बाद अब हम आ गए हैं वातावरण में, यानी अपने पर्यावरण में। परंतु कुछ वैज्ञानिकों का मत है कि वातावरण का प्रभाव जन्म से पहले मनुष्य पर पड़ता है। उनके मत के अनुसार बच्चा माँ के गर्भाशय में के जो आंतरिक व बाह्य वातावरण से प्रभावित होता है। जैसे कि आप सभी ने ये चीज पढ़ी होगी या सुनी होगी कि जो प्रेग्नेंट लेडी होती है उसको जिस तरीके का खिलाएंगे पिलाएंगे या फिर उसको जिस तरीके का वातावरण मिलेगा, बच्चे पर उसका भी असर पड़ता है जब वो गर्भ अवस्था में होता है। तो इसके भी कई पॉइंट्स हैं जो वातावरण के हैं। एक तो है आंतरिक वातावरण, ठीक है, जो गर्भ के अंदर मिलता है। एक है बाह्य वातावरण। तो दो प्रकार हैं इसके, ठीक है, उनको एक बार देख लेते हैं। आंतरिक क्या होता है? आंतरिक वातावरण का संबंध व्यक्ति की आंतरिक स्थितियों से है। ये स्थितियां आंतरिक जैविक अंगों द्वारा कार्य करने से संबंधित हैं। आंतरिक वातावरण की स्थिति स्वस्थ व्यक्ति के रक्त की बनावट, शरीर द्रव्य पदार्थ, शरीर के तापमान पर निर्भर करती है। बाह्य वातावरण की तुलना में आंतरिक वातावरण शारीरिक शरीर के विकास के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य करता है। शारीरिक मुद्रा मनुष्य के स्वास्थ्य पर अत्यधिक प्रभाव डालता है। जो आंतरिक जो वातावरण है वो ज्यादा इफेक्टिव होगा बाह्य वातावरण से जब वो गर्भावस्था में होगा। नेक्स्ट है आपका बाह्य वातावरण, व्यक्ति का जीवन स्तर व आर्थिक स्तर, मतलब वो क्या खा रहा है, क्या पी रहा है, कितना खा रहा है, वो भी प्रभाव डालता है। तो ये आर्थिक स्तर ही हो गया। जो अच्छे फैमिली से बिलोंग करते हैं वो अच्छा खाएंगे, जो निम्न फैमिली से बिलोंग करते हैं वो थोड़ा बहुत कम खाएंगे, तो उस हिसाब से। स्वास्थ्य के शारीरिक, मानसिक व सामाजिक पहलुओं को निर्धारित करता है। उच्च आर्थिक स्तर व्यक्ति के स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव डालता है, ठीक है। और इसके अंदर भी आप बाह्य वातावरण में कुछ पॉइंट्स हैं जिसके अंदर आपका भौतिक वातावरण आ गया, आर्थिक वातावरण आ गया और सामाजिक सांस्कृतिक वातावरण है, ठीक है। हम सबकी बात ना करते हुए सिर्फ जो इम्पोर्टेंट है, जैसे कि आपका सामाजिक सांस्कृतिक वातावरण इम्पोर्टेंट है तो उसके बारे में बात करेंगे। मैं भौतिक और आर्थिक भी आप लोगों को बता दूंगी थोड़ा थोड़ा, लेकिन पहले हम सामाजिक सांस्कृतिक वातावरण की बात कर लेते हैं, जिसके अंदर व्यक्ति समाज का अंग है और व्यक्तियों से ही समाज बनता है। तो आप सभी को पता है कि समाज अकेला किसी से नहीं बनता, वहां पर समूह की जरूरत होती है। बहुत सारे व्यक्तियों से मिलकर एक समाज बनता है। ये एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। जहां एक और व्यक्ति के स्वस्थ आदतें स्वस्थ समाज के निर्माण में सहायक होती है, वहीं समाज में उपलब्ध स्वस्थ सेवा कार्यक्रम व्यक्ति के स्वस्थ स्वास्थ्य को अच्छा बनाने में योगदान प्रदान करती है। मतलब अच्छा इंसान अच्छा समाज बनाता है, इसी तरह अच्छा समाज एक अच्छा इंसान भी बनाता है। उन्हें उनके साथ साथ स्वस्थ परंपराएं, रीति रिवाज, प्रथाएं, अंधविश्वास, आचार विचार, नैतिकता, संस्कृति आदि भी व्यक्ति के स्वास्थ्य पर प्रभावित करती है, ठीक है। जो व्यक्ति है उसके जो स्वास्थ्य को प्रभावित कौन-कौन करेंगी, जो भी उसके आसपास जो भी चीजें हो रही हैं अच्छी बुरी, वो सब उसको प्रभावित करेंगी। ये तो था आपका सामाजिक सांस्कृतिक वातावरण। इसके अलावा दो वातावरण और है इसमें, एक तो भौतिक वातावरण है, एक दूसरा आर्थिक वातावरण है। तो भौतिक वातावरण के बारे में पढ़ लेते हैं। भौतिक वातावरण के अंदर क्या क्या हो जाती हैं, दिशाएं आ जाती हैं कि जो मनुष्य है वो कैसी प्रकृति में रहता है, उसके अंदर आपकी जलवायु, पर्वत, वनस्पति, रेगिस्तान, नदी, पशु, ये सब आ जाते हैं, ठीक है। इसको भी दो प्रकार से बोला गया, एक तो प्राकृतिक वातावरण, एक कृत्रिम वातावरण। तो प्राकृतिक तो हो गया जो हमारा नेचुर, नेचुरल जो हमें वातावरण मिलता है। कृत्रिम वातावरण क्या हो जाता है, जो कृत्रिम वातावरण है वो परिवर्तन हो सकता है, जैसे कि कभी कोई मान लीजिए बहुत अमीर था, वो एकदम से गरीब हो गया, तो ये भी एक वातावरण में चेंज हो गया उसके, ठीक है। तो ये इतना इंपॉर्टेंट में नहीं आता। नेक्स्ट है आपका आर्थिक वातावरण। आर्थिक वातावरण में जैसा मैंने आपको बताया, व्यक्ति का जीवन स्तर या आर्थिक स्तर व्यक्ति के स्वास्थ्य के शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, इन सभी पहलुओं पर वो असर डालता है। उसी तरह जैसे सामाजिक संस्कृति डालता है, उसी प्रकार से है ये क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव ये इफेक्ट डालता है, ठीक है। इसके बाद आपका जो कारक है वो है व्यक्तिगत कारक, जो कि यहाँ है, ये तीसरा कारक है। तो व्यक्तिगत जो कारक है उसके अंदर भी कई पार्ट हैं, जैसे पहला आपका शारीरिक व्यायाम है, ठीक है। शारीरिक व्यायाम में क्या होता है, शारीरिक व्यक्ति के स्वास्थ्य को काफी हद तक प्रभावित करता है। मतलब जो आपका शारीरिक व्यायाम है वो अगर आप करते हैं नहीं करते हैं तो वो बहुत प्रभाव डालता है। नियमित व्यायाम व्यक्ति जो करता है जो व्यक्ति के स्वास्थ्य को काफी हद तक प्रभावित करता है। इससे रक्त संचार, ग्रंथियों का उत्प्रेरण, अंगों की शक्ति, संबंधन व शारीरिक विकास में सहायता मिलती है और स्वास्थ्य अच्छा होता है। जो व्यक्ति का स्वास्थ्य है वो भी अच्छा होता है। तो प्रतिदिन नित दिन शारीरिक व्यायाम करना चाहिए। उसके बाद आपका आ जाता है संतुलित आहार। संतुलित भोजन से अभिप्राय पौष्टिक भोजन से है, जिसमें प्रोटीन, वसा, खनिज, लवण आदि पौष्टिक तत्व होते हैं। इनके शरीर को ऊर्जा मिलती है, जो ये आपका प्रोटीन हो गया, वसा, खनिज, इन सभी से हमारे शरीर को ऊर्जा मिलती है। शरीर स्वस्थ रहता है, बच्चा कुपोषण का शिकार नहीं होता, इसलिए हमें संतुलित भोजन का प्रयोग करना चाहिए। अपने खाने के अंदर बाहर की चीजों की बजाय अच्छी चीजें खानी चाहिए। नेक्स्ट है अच्छी आदतें, ठीक है, ये भी प्रभावित करती हैं। बच्चों की अच्छी आदतों की नींव बचपन में ही माता पिता द्वारा डाली जानी जाती है और डाली जानी चाहिए भी। ऐसी आदतें बच्चा बच्चा का स्वभाव बन जाती हैं। जो आदतें उसको बचपन से डाल जाती हैं वो उसका स्वभाव बन जाती हैं बाद में। व्यक्ति का स्वास्थ्य उनकी आदत व स्वभाव पर निर्भर करता है, इसीलिए जरूरी है कि बच्चे में ऐसी आदतें डाली जाएं जो बच्चे के स्वास्थ्य को प्रभावित करें। ये बच्चों की दिनचर्या के साथ अधिक जुड़ी हुई होती हैं, जैसे प्रातः शीघ्र उठना, शौच व स्नान आदि से निवृत्त होकर, मतलब कर कर, मतलब फिनिश होकर या इनसे इन्हें करके नाश्ता लेना व समय पर स्कूल के लिए प्रस्थान करना। इसी प्रकार साय के समय खे, खेलना, रात्रि के उचित समय पर भोजन करना, उचित समय पर सोना, ये सभी दिनचर्या होनी चाहिए बच्चों की और इनसे उनको उनका जो स्वास्थ्य है वो अच्छा होता है। नेक्स्ट है आपका भोजन संबंधी अच्छी आदतें, मतलब जब हम खाना खाते हैं उस टाइम हमें क्या करना चाहिए, किन चीज़ों का ध्यान देना चाहिए, ये सब। भोजन करने से पहले व बाद में अच्छे से हाथ धोने चाहिए। बिना भूख भोजन न करें, मतलब जब आपको भूख ना हो तब भोजन नहीं करना चाहिए। भोजन सदैव स्वच्छ व ताज़ा लेना चाहिए। भोजन प्रतिदिन नियमित समय पर करना चाहिए। भोजन चबाकर खाना चाहिए। भोजन पौष्टिक होना चाहिए आपका, ठीक है। तो भोजन के लिए जो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं वो आपको बता दी गई हैं यहाँ पर। और उसके बाद है उचित निंद्रा व आराम। आप लोगों को सोना भी जरूरी है। लगातार कार्य करने से व्यक्ति को शारीरिक व मानसिक थकावट का अनुभव होता है। आराम करने व उचित निंद्रा लेने से हमारे शरीर व मस्तिष्क पुनः कार्य करने योग्य हो जाते हैं। पाचन क्रिया के लिए भी उचित समय पर आराम करने, सोने व कार्य करने की आदत डालनी चाहिए। अगर हम अच्छे से नींद नहीं लेंगे तो हमारी जो पाचन शक्ति है वो कम हो जाएगी, पाचन क्रिया स्लो हो जाएगी, ठीक है। तो उचित नींद और आराम भी लेना चाहिए। नेक्स्ट है आपकी शारीरिक मुद्रा, आप किस ढंग से बैठते हैं, किस ढंग से उठते हैं, किस ढंग से सोते हैं, ये भी जो कारण है हमारे स्वास्थ्य के कि हमारा स्वास्थ्य जो है वो ठीक है या नहीं। बच्चों का अच्छा स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए यह आवश्यक है कि उसके शरीर का सही ढांचा विकसित हो। इसीलिए यह आवश्यक है कि बच्चे को चलने फिरने, उठने बैठने, लिखने पढ़ने की सही मुद्राओं की सही जानकारी दी जानी चाहिए। ऐसा न करने पर शारीरिक अंग विकृत हो जाते हैं। जैसे आप लोगों ने कई बार देखा होगा कि बच्चे जब लिखते हैं तो वो एकदम किताब के अंदर अपनी आंखें घुसा ही लेते हैं, मतलब बिल्कुल झुक जाते हैं। उनकी जो बुक है या नोटबुक है उसके और उनके सिर के आंखों के बीच में गैप बहुत कम होता है। और जब कभी कुर्सी पे बैठ के लिखते हैं तो हम बहुत ज्यादा झुक के लिखते हैं। तो इन सभी से क्या होती है, हमारी जो शरीर है उसके जो अंग हैं वो विकृत होने लग जाते हैं, उनके अंदर मुड़ाव और काफी चीज जो है खराब होने लग जाती हैं।
सिक्सटीन मार्क्स में अगर आप और भी ज़्यादा लिखना चाहते हैं तो इसके और भी पॉइंट हैं जिसके अंदर प्रतिरक्षा शक्ति है आपकी, ठीक है, जो कि आपकी इम्यूनिटी पावर हो गई कि आपके अंदर इम्यूनिटी पावर अच्छी होनी चाहिए ताकि आप किसी भी बीमारी से लड़ पाएं, आपके अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न होनी चाहिए। उसके बाद आपका शारीरिक मुद्रा तो मैंने बता दी इसके अंदर। नेक्स्ट है आपका उचित शारीरिक व्यायाम की आदत, मतलब आपको एक्सरसाइज की हैबिट डालनी होगी तो आप स्वस्थ रहेंगे। एक हो गया आपका व्यक्तिगत स्वास्थ्य, मतलब आप पर्सनल ही अपने आप को कितना हाइजीन रखते हैं, कितना आप खाना खाते हैं, पानी पीते हैं या नहीं पीते, समय से उठते हैं नहीं उठते, किसी की बुराई तो नहीं कर रहे। मतलब अगर हम किसी की बुराई भी करते हैं तो हमारे अंदर नेगेटिव थॉट्स आती हैं जिससे हमारा मानसिक स्वास्थ्य बिगड़ जाता है, तो वो भी एक कारक है। एक नेक्स्ट हो जाएगा आपका स्वास्थ्यपूर्ण वातावरण, आपका जो है वो भी मतलब है हेल्थ हेल्थफुल आपका एनवायरनमेंट होना चाहिए, आपका जो समाज है, जो आपके चारों तरफ का वातावरण है वो बहुत अच्छा होना चाहिए, आपका रहन सहन अच्छा होना चाहिए। तो ये कुछ कारक हैं जो इफेक्ट डालते हैं इन सभी पर, ठीक है। और एक ये इसका एक मॉडल है जो आपका हेल्थ का जो बुक में दिया हुआ है आपका, तो ये भी आप बना सकते हैं बीच में कहीं भी, इस क्वेश्चन के कहीं भी बीच में बना दीजिएगा। बस ये टॉपिक इतना ही था, इससे ज़्यादा अगर आप इसमें लिखेंगे तो बहुत ज़्यादा खिचड़ी हो जाएगी। तो हाँ, ये इनफ है। और ये आप किस किस क्वेश्चन में लिख सकते हैं, स्वास्थ्य का क्या अर्थ है, स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले का तत्व, तत्व या कारक एक ही बात है, तत्व कौन से हैं, ठीक है। या फिर आप लिख सकते हैं स्वास्थ्य से आप क्या अभिप्राय है, स्वास्थ्य के विभिन्न पहलुओं का वर्णन कीजिए। तो ये इस प्रकार से क्वेश्चन आएंगे और आप वहां पर ये आंसर लिखेंगे। Do like, share and subscribe my channel. Thank you so much, have a great day, take care.